हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो के इस सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं डिफरेंट Accreditation Bodies की इन हेल्थ केयर सेक्टर। अभी तक फ्रेंड्स हम बात कर चुके हैं NABH और NABL Accreditation की। अगर आपने अभी तक हमारी इन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप इन वीडियोस को ऊपर आई बटन पर क्लिक करके ज़रूर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी Accreditation बॉडी के बारे में जो एक इंटरनेशनल स्टेटस रखती है और जिसके दुनिया भर में अक्रेडिटेड Hospitals हैं। आज हम बात करने वाले हैं JCI यानी कि Joint Commission International के बारे में। For the first time in YouTube history in Hindi. Friends, JCI के ऊपर आपको हिंदी में यूट्यूब पर एक भी वीडियो नहीं मिलेगा जो इतनी डेप्थ में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला है जितना कि आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी हेल्थ केयर सेक्टर से जुड़े हुए हैं और इन Accreditation Bodies को लेकर अपनी नॉलेज को बढ़ाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि आपसे हमारे आने वाले वीडियोस मिस ना हो। सो, आज फ्रेंड्स हम बात करेंगे JCI के बारे में यानी Joint Commission International. फ्रेंड्स, सभी कंट्रीज़ की Accreditation Bodies होती हैं जो उस देश के Hospitals को Accreditation प्रोवाइड करती हैं। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में एप्लीकेबल है NABH यानी national accreditation board for hospital and health care provider. वहीं अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए में करंटली एक्टिव है Joint Commission International. United Kingdom में QHA Trent Accreditation, Australia में Australia council on health care standards international. वहीं अगर हम बात करें कनाडा की दोस्तों, कनाडा में एक्टिव है Accreditation कनाडा, फ्रांस में HAS और ISQUA। दोस्तों ISQUA एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिस्पॉन्सिबल है अक्रेडिटिंग Joint Commission International, यानी कि ISQUA दोस्तों एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि Accreditation Bodies को भी अक्रेडिट करती है। तो जैसे कि हम जानते हैं दोस्तों, NABH, JCI जैसी जो संस्थाएं हैं वो भी ISQUA के अंडर में ही आती हैं। तो दोस्तों इस तरह से दुनिया भर के कंट्रीज़ में अलग-अलग Accreditation Bodies फंक्शन करती हैं उस कंट्रीज़ में ऑपरेट कर रहे Hospitals को Accreditation प्रोवाइड करने के लिए। JCI की दोस्तों अगर हम बात करें तो JCI की शुरुआत हुई थी 1951 में और 1998 में एक इंडिपेंडेंट Accreditation बॉडी के तौर पर JCI ने American hospital association, American medical association, American college of physician, American college of surgeons and American dental association के अंडर में एक इंडिपेंडेंट Accreditation बॉडी के तौर पर शुरुआत की।
और अभी JCI USA के 80% हॉस्पिटल को अक्रेडिटेशन प्रोवाइड कर चुका है। That's a huge thing. लेकिन JCI Accreditation सिर्फ यूएसए तक ही सीमित नहीं है दोस्तों, बल्कि JCI accredited hospitals दुनिया के 90 से ज़्यादा देशों में ऑपरेट कर रहे हैं। दोस्तों JCI JCR का एक डिवीज़न है जो कि जॉइंट कमीशन स्टैंडर्ड्स को एजुकेट और पब्लिश करता है, जिससे कि लोगों तक वो ईजिली पहुंच सकें। साल 2014 में JCI ने अपनी वेबसाइट को लॉन्च किया था पब्लिक और गोल्ड सील हॉस्पिटल्स के लिए। यहाँ पर हॉस्पिटल्स आपको बेसिक और डीलक्स कैटेगरी में लिस्टेड मिलते हैं। दोस्तों डीलक्स कैटेगरी में www.worldhospitalresearch.org यानी कि जो वेबसाइट है जिसको लॉन्च किया था JCI ने, इस वेबसाइट पर दोस्तों आपको हॉस्पिटल्स की डिटेल्स को और ज़्यादा डिटेल में मिल जाते हैं, जिससे कि पेशेंट उन हॉस्पिटल्स को विजिट कर पाते हैं और देख पाते हैं कि वहाँ पर कैसा क्वालिटी ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है और क्या-क्या वहाँ पर ट्रीटमेंट आपको ईजिली मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि JCI accredited hospitals को डीलक्स कैटेगरी में ऐड करने के लिए कुछ भी एडिशनल चार्ज नहीं करता है, यानी कि जो भी हॉस्पिटल JCI के द्वारा अक्रेडिटेड हैं वो अपने आप को डीलक्स कैटेगरी में ऐड करा सकते हैं। इससे बेनिफिट ये होगा कि उन हॉस्पिटल्स को पेशेंट ईजिली देख पाएंगे JCI की वेबसाइट पर और फिर ट्रीटमेंट के लिए उन हॉस्पिटल्स का सिलेक्शन कर पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों वेबसाइट पर आप हॉस्पिटल को तीन तरह से सर्च कर सकते हैं, जिससे कि आप इजीली उन्हें कंपेयर कर सकें। तो सर्च करने के लिए दोस्तों आप उन्हें सर्च कर सकते हैं बाय नेम, बाय सिटी और बाय कंट्री। फ्रेंड्स, इसके बाद जानते हैं कि JCI Accreditation मिलता कैसे है। सो, जब आप ऑनलाइन या ऑफलाइन JCI Accreditation के लिए अप्लाई कर देते हैं और वीक्स या मंथ्स तक अक्रेडिटेशन के लिए प्रिपरेशन करते हैं, तो JCI की टीम आपके हॉस्पिटल का इंस्पेक्शन करती है, ये देखने के लिए कि आप सारे क्राइटेरिया और स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहे हैं या नहीं। ये Internal Audit JCI audit की तरह ही होता है। हमारे वो दोस्त जो Internal Audit के बारे में नहीं जानते हैं, आपको बता दें कि Internal Audit एक ऑडिट होती है जो कि आप ही के टीम मेंबर्स के द्वारा की जाती है, ये इंश्योर करने के लिए कि आपका हॉस्पिटल अक्रेडिटेशन बॉडी द्वारा दिए गए सभी स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहा है और अक्रेडिटेशन के लिए रेडी है। दोस्तों, एक Internal Audit में एक ऑडिटर को देखना क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आप हॉस्पिटल में Internal Audit कराना चाहते हैं JCI के लिए, तो आपको किन बातों पर ध्यान देना चाहिए एक ऑडिटर के तौर पर, आइए इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। ऑडिट के दौरान ऑडिटर के अंदर कुछ क्वालिटीज़ का होना बहुत ही ज़रूरी है, जिनमें शामिल हैं इंटेग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, कॉन्फिडेंशियलिटी और कॉम्पिटेंसी।
इंटेग्रिटी से दोस्तों हमारा मतलब है एक इंटरनल ऑडिटर को ट्रस्ट बिल्ड करना चाहिए जिससे कि उसके जजमेंट पर रिलाई किया जा सके और उसके जजमेंट पर किसी को डाउट ना हो। साथ ही यहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए दोस्तों। ऑब्जेक्टिविटी से हमारा मतलब है इंफॉर्मेशन को गैदर करते समय, इवेल्युएट करते समय और कम्युनिकेट करते समय यहाँ पर हाईएस्ट लेवल का प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए। यहाँ पर एक इंटरनल ऑडिटर को दोस्तों एक बैलेंस असेसमेंट करना होता है रेलेवेंट सर्कमस्टांसेस का, जिससे कि हॉस्पिटल का उसमें नुकसान ना हो और हॉस्पिटल इन जजमेंट को ईजिली ट्रस्ट कर सके। इसके बाद दोस्तों एक इंटरनल ऑडिटर को देखना होता है कॉन्फिडेंशियलिटी को। एक इंटरनल ऑडिटर को दोस्तों वैल्यू और ऑनरशिप को रिस्पेक्ट करना चाहिए। साथ ही जो भी इंफॉर्मेशन वो रिसीव करते हैं उन्हें किसी के साथ भी डिस्क्लोज नहीं करना चाहिए जब तक कि हॉस्पिटल का कोई अथॉरिटेटिव पर्सन उन्हें ये अलाउ ना करे। इसके बाद दोस्तों लास्ट में एक इंटरनल ऑडिटर को प्रैक्टिस करना होता है कॉम्पिटेंसी को। इंटरनल ऑडिटर को दोस्तों अपनी नॉलेज, स्किल्स और एक्सपीरियंस का यूज़ करके ही इंटरनल ऑडिट को करना चाहिए और फिर असेसमेंट करना चाहिए। अब दोस्तों इस ऑडिट को करने के कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि ये आपका टाइम, मनी, रिसोर्सेज को सेव करता है। JCI Accreditation के लिए आप कितना रेडी हैं इसके बारे में आपको पता लग जाता है। आपकी टीम के सामने आने वाला लास्ट मिनट हर्डल से आप कैसे बच सकते हैं इसके बारे में आप जान जाते हैं। फाइनल इंस्पेक्शन से पहले होने वाले करेक्टिव एक्शंस को आप ले पाते हैं, यानी कि अगर आपका हॉस्पिटल कुछ भी मिस कर रहा है या हॉस्पिटल को और कुछ ऐड करने की ज़रूरत है तो वहाँ पर आप करेक्टिव एक्शंस को ले सकते हैं। हॉस्पिटल की सर्विसेज, प्रोसेसेस और आउटकम्स को आप इम्प्रूव कर पाते हैं, जो कि आपको इंटरनल ऑडिट के दौरान पता चलते हैं। क्वालिटी टीम के कंट्रीब्यूशन को आप असेस कर पाते हैं। साथ ही JCI के लिए अप्लाई करने से पहले हॉस्पिटल को एक स्कोप मिल जाता है कि उन्हें किस तरह प्रिपेयर करना है। JCI Accreditation में आ रहे गैप को आप एनालाइज कर पाते हैं और एक्रेडिटेशन के लिए खुद को तैयार कर पाते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके साथ साथ आप प्रॉपर रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट को आप ढूंढ पाते हैं जो कि ज़रूरी होते हैं प्लानिंग के लिए। हॉस्पिटल के द्वारा दोस्तों जो भी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं उसके लिए आप JCI की रिक्वायरमेंट्स का पता लगा पाते हैं, यानी कि JCI की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं अलग-अलग सर्विसेज के लिए। आप अच्छे से सिस्टम को डॉक्यूमेंट कर पाते हैं, यानी कि आपका पूरा सिस्टम डॉक्यूमेंटेड हो जाता है। आप अच्छे ऑडिटर बन पाते हैं JCI के। दोस्तों जिस तरह हॉस्पिटल्स पेशेंट को इनवाइट करते हैं, यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशन स्टूडेंट्स को इनवाइट करते हैं, उसी तरह ऑडिटर्स क्वालिटी इनिशिएटिव्स को इनवाइट करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ऑडिटिंग करने के लिए कुछ प्रिंसिपल्स दिए होते हैं जिनको आपको फॉलो करना होता है ड्यूरिंग ऑडिटिंग।
अब ये प्रिंसिपल्स क्या हैं दोस्तों? ये प्रिंसिपल्स हैं fair presentation, evidence based approach, independence, confidentiality और due professional care. Fair presentation से दोस्तों हमारा मतलब है कि यहाँ पर आपका जो रिपोर्ट है वो ट्रूथफुल होना चाहिए और एक्यूरेट होना चाहिए, यानी वहाँ पर बायस नहीं होना चाहिए। आपने जो भी असेस किया है Internal Audit के दौरान वो सब आपको रिपोर्ट में मेंशन करना चाहिए। एविडेंस बेस्ड अप्रोच से दोस्तों हमारा मतलब है कि आपका ऑडिट एक सिस्टमेटिक प्रोसेस के थ्रू होना चाहिए जिसमें रिलायबल कंक्लूजन्स तक पहुंचा जा सके। इंडिपेंडेंस से दोस्तों यहाँ पर हमारा मतलब है कि ऑडिट आपका इम्पार्शियल होना चाहिए और ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। वहीं कॉन्फिडेंशियलिटी दोस्तों हम जैसा पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि आपको कोई भी डिटेल्स किसी और के साथ शेयर नहीं करनी है अनलेस आपको हॉस्पिटल के अथॉरिटेटिव पर्सन से अथॉरिटी ना मिल जाए। वहीं ड्यू प्रोफेशनल केयर दोस्तों शामिल करता है डिलीजेंस और जजमेंट ऑडिटिंग के दौरान। तो दोस्तों ये तो बात रही Internal Audit की। अगर हम JCI के ऑफिसेज़ की बात करें तो JCI के इस समय चार ऑफिसेज़ हैं पूरे वर्ल्ड में। कहाँ कहाँ पर हैं तो दोस्तों पहला ऑफिस है एचक्यू जो कि है यूएसए में। दूसरा ऑफिस है दोस्तों एशिया पैसिफिक के लिए जो कि है सिंगापुर में। मिडिल ईस्ट के लिए दोस्तों जो ऑफिस है वो दुबई यूएई में है। वहीं यूरोप के लिए जो ऑफिस है वो है फ्रांस एंड इटली। तो यहाँ पर दोस्तों अलग अलग कैटेगरीज में यहाँ पर ऑफिसेज हैं JCI के। अगर हम इंडिया की बात करें तो दोस्तों इंडिया के लिए जो ऑफिस है वो एशिया पैसिफिक में है। अगर कोई भी हॉस्पिटल इंडिया में एक्रेडिटेशन चाहता है तो उसे एशिया पैसिफिक ऑफिस में अप्लाई करना होगा या कांटेक्ट करना होगा। फ्रेंड्स, JCI के अभी तक एक हज़ार चौवालीस एक्रेडिटेशन कर चुका है, जिसमें सिर्फ इंडिया में ही JCI accredited 38 Hospitals हैं। JCI के इस समय सिक्स एडिशन एप्लीकेबल है जो कि 16 लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस एडिशन में दोस्तों आपको 17 चैप्टर्स देखने को मिलते हैं, 285 स्टैंडर्ड्स और 1160 मेजरेबल स्टैंडर्ड्स आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। दोस्तों JCI Standards में हमें कुछ एब्रीविएशन देखने को मिलते हैं। ये एब्रीविएशन आपको JCI Standards को समझने में हेल्प करते हैं। इन एब्रीविएशन को दोस्तों आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये एब्रीविएशन आपको हेल्प करते हैं जब भी आप स्टैंडर्ड्स को गो थ्रू करते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, JCI के लिए अप्लाई करने के लिए आपको किन बातों की ज़रूरत पड़ती है या क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होते हैं JCI के लिए अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों चार मेजर रिक्वायरमेंट्स होते हैं जो कि हैं APR, standards, intent and measurable elements. APR से दोस्तों हमारा मतलब है एक्रेडिटेशन पार्टिसिपेशन रिक्वायरमेंट्स, इंटेंट यानी कि full meaning of the standard और मेजरेबल एलिमेंट।
इन सभी को दोस्तों हम स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या है और ये क्यों ज़रूरी हैं। पहले बात करते हैं दोस्तों अक्रेडिटेशन पार्टिसिपेशन रिक्वायरमेंट्स यानी एपीआर की। दोस्तों एपीआर एक चैप्टर होता है जिसमें वो सभी रिक्वायरमेंट्स होते हैं जो कि ज़रूरी होते हैं एक अक्रेडिटेशन प्रोसेस को मेंटेन करने के लिए, साथ ही एक हॉस्पिटल को अक्रेडिटेशन अवार्ड दिलाने के लिए। एक हॉस्पिटल को दोस्तों जो भी हॉस्पिटल अक्रेडिटेशन ले चुका है उसे ज़रूरी होता है कि वो एपीआर के साथ कंप्लाइंस में रहे। जब भी दोस्तों एपीआर जो है वो स्कोर नहीं किए जाते हैं या स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं किया जाता है ऑन साइट सर्वे के दौरान, तो हॉस्पिटल्स को दोस्तों कंप्लाइंट या नॉन कंप्लाइंट की कैटेगरी में रख दिया जाता है। जब भी दोस्तों एक हॉस्पिटल कंप्लाइंट नहीं होता है एपीआर के साथ में, तो दोस्तों हॉस्पिटल रिस्क पर आ जाता है कंप्लाइंट बनने के या फिर अपने अक्रेडिटेशन को लूज़ करने के। इसके बाद दोस्तों आते हैं स्टैंडर्ड्स। दोस्तों JCI स्टैंडर्ड डिफाइन करते हैं परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशन, स्ट्रक्चर और फंक्शन जो कि ज़रूरी होते हैं एक हॉस्पिटल में अक्रेडिटेशन के लिए। दोस्तों ये स्टैंडर्ड्स इवैल्यूएट किए जाते हैं जब भी JCI की ओर से एक ऑन साइट सर्वे किया जाता है, यानी कि ये देखा जाता है कि आप उन स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहे हैं या नहीं। इसके बाद दोस्तों हमें देखने को मिलते हैं इंटेंट्स। दोस्तों स्टैंडर्ड्स को डेप्थ में समझने के लिए हमें इंटेंट की ज़रूरत पड़ती है। इंटेंट से दोस्तों हमें पता चलता है कि स्टैंडर्ड का पर्पस क्या है और उस स्टैंडर्ड में हमें किन बातों को फॉलो करने की ज़रूरत है, यानी वो स्टैंडर्ड किन पर्टिकुलर एरियाज पर अप्लाई होता है। दोस्तों इंटेंट हमें हेल्प करता है पर्पस को समझने में कि स्टैंडर्ड का यूज़ हमें किस तरह से करना है, किस तरह एक स्टैंडर्ड फिट होता है एक ओवरऑल प्रोग्राम में, साथ ही किस तरह ये पैरामीटर को सेट करता है। या सिंपल भाषा में कहें दोस्तों कि एक स्टैंडर्ड किस तरह की पिक्चर को पेंट करता है और उसे किस तरह यूज़ में लाना है या एप्लीकेशन में लाना है, ये हमें समझ में आता है इंटेंट के माध्यम से। इसके बाद दोस्तों हमें देखने को मिलते हैं मेजरेबल एलिमेंट्स जो कि होते हैं एमईज। दोस्तों मेजरेबल एलिमेंट्स इंडिकेट करते हैं कि किन चीज़ों को रिव्यू किया गया और किस तरह की स्कोरिंग की गई ऑन साइट सर्वे के दौरान। दोस्तों हर स्टैंडर्ड के लिए मेजरेबल एलिमेंट्स रिक्वायरमेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं कि वो फुल कंप्लाइंस में स्टैंडर्ड के साथ है या नहीं। मेजरेबल एलिमेंट्स का इंटेंट होता है क्लैरिटी को लाना, यानी कि स्टैंडर्ड्स को लेकर जो भी क्लैरिटी होती है उसको लेकर आना ऑर्गेनाइजेशन के बीच में। साथ ही ये हेल्प करते हैं रिक्वायरमेंट्स को समझने में, लीडरशिप को एजुकेट करने में या डिपार्टमेंट सर्विस लीडर्स को एजुकेट करने में, हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर्स को क्या रोल है उनको किस तरह फुलफिल करना है, स्टाफ के लिए स्टैंडर्ड्स का क्या इंपॉर्टेंस है और किस तरह स्टैंडर्ड्स एप्लीकेबल होंगे। इन सभी में दोस्तों मेजरेबल एलिमेंट्स आपको हेल्प करते हैं। आप दोस्तों जानते हैं कि JCI Accreditation से एक हॉस्पिटल में क्या वैल्यूज़ ऐड होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन I think यही होगा कि JCI आपका किस तरह वैल्यूज़ को ऐड करता है आपके हॉस्पिटल में। तो अगर हम JCI की वैल्यूज़ की बात करें दोस्तों, तो ये आपको एक कंपेटिटिव एडवांटेज देता है अदर हॉस्पिटल्स के बीच में। ये आपका कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है कम्युनिटी के बीच में, यानी कि आपके हॉस्पिटल को लोग एक रिलायंट हॉस्पिटल के तौर पर देखते हैं जहां पर बेस्ट क्वालिटी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं और पेशेंट केयर सबसे हाईएस्ट लेवल पर प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों insurers, association, employers and other stakeholders को ये हेल्प करता है आपके हॉस्पिटल को पहचानने में और ईजिली आप इनके साथ वर्क कर पाते हैं। दोस्तों ये वैलिडेट करता है कि आपके हॉस्पिटल में क्वालिटी केयर प्रोवाइड की जाती है पेशेंट्स को। साथ ही दोस्तों JCI Accreditation हेल्प करता है आपके ऑर्गेनाइजेशन को आपके इम्प्रूवमेंट एफर्ट्स को कंटिन्यू रखने में, यानी कि किसी भी स्टेज पर दोस्तों आप अपने इम्प्रूवमेंट को रोकते नहीं और आप उसको कंटिन्यू रखते हैं। साथ ही दोस्तों ये हेल्प करता है आपके स्टाफ को एजुकेट करने में, यानी उनकी नॉलेज को डे बाय डे एनहेंस करने में। JCI Accreditation दोस्तों आपको हेल्प करता है रिस्क मैनेज करने में, यानी रिस्क मैनेजमेंट को आप कितना कम कर सकते हैं उसके लिए आपको क्या टेक्निक्स अपनाने की ज़रूरत है। साथ ही फैसिलिटेटिंग स्टाफ रिक्रूटमेंट और promoting team building skill for staff. तो दोस्तों ये कुछ वैल्यूज़ ऐड हो जाते हैं जब आप JCI Accreditation के लिए जाते हैं या फिर आपका हॉस्पिटल JCI accredited हो जाता है। आइए दोस्तों अब जानते हैं JCI standard से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें। दोस्तों यहाँ पर कमिटमेंट की बात करें तो यहाँ पर सी लेवल हमें देखने को मिलता है, यानी कि CEO, C double O, C F O, C A O और सी आई ओ। प्रोसेस की बात करें दोस्तों आपको कैसे प्रिपेयर करना है JCI के लिए, तो यहाँ पर 12 से 24 महीने का समय आपके लिए मिलता है प्रिपरेशन के लिए अगर आप JCI Accreditation को कराना चाहते हैं। दोस्तों JCI standards patient centred होते हैं और फोकस करते हैं केयर और ट्रीटमेंट के ऊपर। यहाँ पर 50% गाइडलाइन दोस्तों सिर्फ पेशेंट सेफ्टी के ऊपर फोकस करती हैं। वहीं अगर लास्ट में दोस्तों हम JCI की एवरेज फ़ी की बात करें तो साल 2014 में इसकी एवरेज फ़ी थी छप्पन हज़ार यूएस डॉलर, जो कि अब तक और ज़्यादा बढ़ गई होगी, जो कि आप JCI की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो आपके लिए अक्रेडिटेशन मिलता है वो 3 साल के लिए होता है, यानी अक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट आपको 3 साल के लिए दिया जाता है, जिसके बाद फिर से आपको उसे रिन्यू कराना होता है। स्टैंडर्ड्स की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर हमें 14 JCI standard देखने को मिलते हैं, जिसमें 8 पेशेंट सेंट्रिक हैं, वहीं 6 ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड चैप्टर्स हैं। अगर हम पेशेंट सेंटर स्टैंडर्ड्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखने को हमें मिलते हैं I P S G, A A C, P F R, A O P, C O P, A S C, M M U and P F U. वहीं अगर हम ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट स्टैंडर्ड्स की बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं Q I P S, P C I, G L D, F M S, S Q E और एम सी आई, यानी management of communication and information. JCI friends एक हॉस्पिटल को डेली बेसिस पर कुछ एरिया ऑफ कंसर्न पर फोकस करने को कहते हैं, जिनमें शामिल हैं daily assessment by a physician, care of patients undergoing moderate and deep sedation, pain management, patient safety issue, department level plan for clinical services, technique training for staff, managing documents such as policies and procedures, a process to help patients at times of spiritual and religious needs, and end of life care. यानी कि दोस्तों ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको एक JCI हॉस्पिटल को डेली बेसिस पर चेक करना है और इंश्योर करना है कि ये सभी प्रैक्टिसेस हॉस्पिटल में हो रही हैं। दोस्तों जैसा कि हमें NABH में इमरजेंसी कलर कोड देखने को मिलते हैं, वैसे ही JCI में भी दोस्तों हमें कुछ इमरजेंसी कलर कोड देखने को मिलते हैं जो कुछ इस तरह से हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें 9 कोड देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला कोड है कोड डेल्टा, जो कि दोस्तों अप्लाई होता है 25 से ज़्यादा कैजुअल्टीज़ होने पर। कोड डेल्टा 2 दोस्तों हमें यहाँ देखने को मिलता है, जो कि 25 से कम कैजुअल्टीज़ होने पर अप्लाई होता है। कोड डेल्टा 3 की बात करें तो दोस्तों यूटिलिटी फेलियर जैसे कि पावर लॉस होना, कंप्यूटर ख़राब होना, फ़ोन या फिर पानी भर जाने जैसी दिक्कतें देखने पर हम कोड डेल्टा 3 को अप्लाई करते हैं। कुछ कलर कोड्स की बात करें तो यहाँ पर code blue, code red, code tag alert, code orange, code silver और कोड ग्रीन दोस्तों हमें देखने को मिलते हैं। कोड रेड दोस्तों अप्लाई होता है स्मोक या फायर की कंडीशन में। कोड टैग अलर्ट दो, दोस्तों हमें देखने को मिलता है मिसिंग और एबडक्टेड पेशेंट के तौर पे। कोड ऑरेंज दोस्तों हमें देखने को मिलता है बॉम्ब थ्रेट होने पर। कोड सिल्वर हमें देखने को मिलता है एक्टिव शूटर होने पर, यानी ऑन साइट पर कोई शूटर है जो गन लिए हुए हैं तो वहाँ पर कोड सिल्वर हमें एक्टिवेट करने को होता है। वहीं कोड ग्रीन दोस्तों हमें देखने को मिलता है सिचुएशन हैज़ रिटर्न्ड नॉर्मल, यानी कि सब कुछ नॉर्मल हो गया है तो उसके बाद कोड ग्रीन को एक्टिवेट कर दिया जाता है। दोस्तों JCI Accreditation से पहले आपके सामने एक टाइमलाइन रहती है जिसमें आपको JCI रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना होता है। तो यहाँ पर सर्वेज होते हैं दोस्तों टाइमली, जो कि JCI के द्वारा किए जाते हैं, जिसमें आपको कुछ नीड्स को मीट करना होता है। अगर हम इन रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम 24 मंथ्स बिफोर सर्वे की बात करें तो यहाँ पर इनिशियल रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना होता है, जो कि JCI के द्वारा अप्रूव की जाती है। एक बार दोस्तों ये एप्लीकेशन JCI के द्वारा अप्रूव हो जाती है, उसके बाद आप JCI के स्टैंडर्ड्स को हॉस्पिटल में अप्लाई कर सकते हैं और अपने स्टाफ को उन स्टैंडर्ड्स को लेकर एजुकेट करना शुरू कर सकते हैं। अगला सर्वे होता है दोस्तों 9 से 24 महीने के बीच में। इस सर्वे के दौरान दोस्तों ये चेक करना होता है कि आपकी जो प्रैक्टिसेस हैं वो इम्प्रूव हैं और स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो मीट हो रही हैं। इन प्रैक्टिसेस पर दोस्तों आपको अपने स्टाफ को ट्रेन करना होता है, साथ ही इफेक्टिवली आपको इन स्टैंडर्ड्स को इवेल्युएट करना होता है और नेसेसरी होने पर रिफाइन करना होता है। अगला दोस्तों सर्वे होता है 6 से 9 महीने से पहले। यहाँ पर दोस्तों आपको असेस करना होता है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन कितनी रेडी है, इलेक्ट्रॉनिक प्रोफाइल को अपडेट करना, रिव्यू द ई ऐप या फिर इनिशियल और ट्राइनियल सर्वे को सबमिट करना। इसके बाद दोस्तों अगला सर्वे होता है 4 टू 6 मंथ्स बिफोर। यहाँ पर आपको रिसीव, कंप्लीट और JCI Survey कॉन्ट्रैक्ट को साइन करना होता है। इसके बाद दोस्तों दो महीने पहले एक सर्वे होता है जिसमें JCI survey team leader hospital को कांटेक्ट करते हैं ये डिटरमिन करने के लिए कि सर्वे लॉजिस्टिक्स और एजेंडा क्लियर है। पंद्रह दिन पहले दोस्तों एक सर्वे होता है जिसमें अक्रेडिटेशन रिसीव किया जाता है, साथ ही ऑफिशियल सर्वे फाइंडिंग रिपोर्ट आपको यहाँ पर मिलती है JCI की ओर से। इसके बाद दोस्तों हमें देखने को मिलता है सात दिन पहले एक ऑफिशियल सर्वे JCI की ओर से, जिसमें दोस्तों एक ऑर्गेनाइजेशन को एक रिटन रिक्वेस्ट को सबमिट करना होता है JCI को अक्रेडिटेशन के लिए for the revision of report. JCI दोस्तों कनेक्ट करने के यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देता है किस तरह आप JCI को कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है ई ऐप, इंपॉर्टेंट अक्रेडिटेशन और certification related due dates, official reports, emails and announcements, continuous compliance tools, current accreditation और certification manual and survey process guide और a publicity guide for appropriate use of JCI Gold Seal of approval with advice on promoting the hospital's accreditation और certification. JCI में दोस्तों हमें दो तरह के सर्वेस देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला होता है फुल सर्वे और दूसरा होता है follow up survey. Full survey की बात करें दोस्तों, यहाँ पर इनिशियल सर्वे होता है, ट्राइनियल सर्वे होता है या फिर वैलिडेशन सर्वे होता है। वहीं फॉलोअप सर्वे की बात करें तो ये ऑन साइट सर्वे होते हैं जो कि स्कोप में लिमिटेड होते हैं। Content and depth and design यहाँ पर दोस्तों किया जाता है इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए स्पेसिफिक इश्यूज, स्टैंडर्ड्स या फिर एमईज के ऊपर। JCI प्रोसेस क्या होता है दोस्तों? JCI Survey प्रोसेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो तरीके की प्रोसेसेस होती हैं, जिसमें पहला होता है ट्रेसर मेथोडोलॉजी और दूसरा होता है सर्वेयर्स इंटरव्यू। ट्रेसर मेथोडोलॉजी की बात करें दोस्तों, एक फाउंडेशन है JCI की ओर से जिसमें ऑन साइट सर्वे प्रोसेस किया जाता है। वहीं सर्वेयर्स इंटरव्यू की बात करें यहाँ पर दोस्तों, staff individually and in groups, यहाँ पर इंटरव्यूज़ हमें देखने को मिलते हैं स्टाफ के इंडिविजुअली या फिर ग्रुप्स में। ऑब्जर्व किया जाता है पेशेंट केयर को, पेशेंट से बात की जाती है और उनके फैमिली से डिस्कशन किया जाता है। पेशेंट के मेडिकल रिकॉर्ड रिव्यू किए जाते हैं, स्टाफ के पर्सनल रिकॉर्ड्स को रिव्यू किया जाता है और जो भी अदर डॉक्यूमेंट्स होते हैं दोस्तों उनकी पॉलिसीज़ और प्रोसीजर्स को रिव्यू किया जाता है सर्वेयर्स इंटरव्यू के दौरान। लास्ट में दोस्तों आता है कि कब एक हॉस्पिटल अक्रेडिटेशन होने के बाद अक्रेडिटेशन लूज़ करने की सिचुएशन में पहुंचता है। तो कुछ बातें होती हैं जो JCI Accreditation के बाद आपको फॉलो करनी होती हैं जिससे कि आपका अक्रेडिटेशन आपसे ना छिने। अगर कोई थ्रेट होता है पेशेंट को या पब्लिक हेल्थ में या स्टाफ को, तो यहाँ पर चांसेस होते हैं आप अक्रेडिटेशन को लूज़ कर दें, या फिर जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास लाइसेंस नहीं है, सर्टिफिकेट नहीं है या फिर परमिशन नहीं है, तो वहाँ पर भी अक्रेडिटेशन लूज़ हो सकता है। जब भी दोस्तों एक ऑर्गेनाइजेशन का लाइसेंस, सर्टिफिकेट या फिर परमिट जो है वो एक्सपायर हो जाता है किसी भी केयर सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए या फिर टेम्प्रेरी बेसिस पर उसको ब्लॉक कर दिया जाता है, तो उस केस में भी दोस्तों एक ऑर्गेनाइजेशन का सर्टिफिकेशन छिन सकता है। अपने डॉक्यूमेंट दोस्तों अगर आपने फॉल्स लगाए हो, यानी कि आपने चीट चीट करके किसी और ऑर्गेनाइजेशन के डॉक्यूमेंट्स आपने लगा दिए या फिर डॉक्यूमेंट्स में आपने कोई गलत इन्फॉर्मेशन दिया है अक्रेडिटेशन के दौरान दोस्तों, तब भी यहाँ पर आपका अक्रेडिटेशन कैंसिल हो सकता है। आपके हॉस्पिटल दोस्तों जो भी JCI के द्वारा पॉलिसीज़ बताई गई हैं उनको मीट नहीं करता है, उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल नहीं करता है, तब भी आपका अक्रेडिटेशन छिन सकता है। ऑर्गेनाइजेशन सर्वे के 120 दिन के दौरान दोस्तों अगर आपका hospital acceptable strategic improvement plan यानी कि एसआईपी को सबमिट नहीं कर पाता है, तब भी एक हॉस्पिटल का अक्रेडिटेशन स्टेटस छिन सकता है। तो दोस्तों ये था हमारा एक वीडियो कि कैसे एक JCI Accreditation काम करता है और JCI Accreditation क्या है। इस वीडियो में दोस्तों हमने आपके साथ JCI से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की है। आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ऐसी ही और भी वीडियोस दोस्तों हम लेकर आते रहेंगे आपके लिए हमारे चैनल Knowledge Sathi पर, जिसमें हम अगले वीडियो में बात करेंगे एक और अक्रेडिटेशन बॉडी के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।